Hi friends, welcome to Sri Nithya's Kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ Gulab jamun. तो इसमें मैं ये रेडीमेड जो रेडी मिक्स मिलता है Gulab jamun का वो लिया है, और चाहिए मिल्क। तो इस मिक्स और मिल्क का रेशियो ये है कि एक ग्लास या एक कप ये रेडी मिक्स Gulab jamun का मिक्स के लिए चाहिए 1/4 कप ऑफ मिल्क, और चाहिए शुगर सिरप, जिसके लिए चाहिए शुगर, वाटर, इलायची। शुगर सिरप का रेशियो है 1:1, मीन्स 1 ग्लास शुगर के लिए 1 ग्लास वाटर। ये दोनों मिला के बहुत देर तक उसको बॉईल करना है। तो सबसे पहले एक बोल लिया और उसमें हम इंस्टेंट मिक्स Gulab jamun वो डाल दिया। अभी मैं वही रेशियो में मिल्क ऐड कर रही हूँ और इसका डो बना लूँगी। तो ऐसे इसको मिला लेना है, अच्छी तरह से मिला के ये डो बनाना है। हमारा डो रेडी है। अभी हम इसको 5 मिनट्स के लिए ऐसे ही रख देंगे। 5 मिनट्स के बाद इसका हम बॉल, छोटा छोटा बॉल्स बनाएंगे और उसको डीप फ्राई करेंगे। और इस डीप फ्राई करने के लिए हमें चाहिए ऑयल। यहाँ पे मैंने रिफाइन ऑयल लिया है। इस तरफ हमारा शुगर सिरप रेडी है। 5 मिनट्स के बाद ये डो और एक बार मिक्स करके इससे ऐसा छोटा छोटा बॉल्स बनाना है। तो देखना है कि क्रैक्स जितना कम आए उतना ही अच्छा है। हाथ में थोड़ा ऑयल लगा के ऑयल से ग्रीस करके हम फिर ऐसे गोल गोल बॉल्स बनाना है। अभी ऐसे पाम में थोड़ा सा ऑयल डाल के, ड्रॉप ऑफ ऑयल डाल के ऐसा करके ग्रीस करके उसके बाद यहाँ से छोटा छोटा ऐसा पार्ट लेके इसको इसमें रख के इसका बॉल बनाना है। ये देखिए हमारा बॉल रेडी है। जितना क्रैक्स कम आएगा उतना अच्छा है। तो ट्राई कीजिए जितना क्रैक्स कम आए वैसा बॉल प्रिपेयर करने का। तो इससे हमें बहुत सारा बॉल्स बनाने वाली हूँ। ये देखिए हमारा बॉल्स रेडी है और मैंने पहले ही कढ़ाई में ऑयल डाल दिया था। ये अभी गर्म भी हो चुका है। अभी इसमें हम लोग वो बॉल्स डीप फ्राई करेंगे। अभी इसमें हम बॉल छोड़ रहे हैं। इसको हम ब्राउन होने तक अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। कुछ देर के बाद इसको रिवर्स कर देंगे। ये देखिए ये ब्राउन होना स्टार्ट कर दिया और कुछ देर पूरा ब्राउन होने के बाद इसको हम ऑयल से उठा लेंगे और इस शुगर सिरप में डाल देंगे। ये देखिए वो डीप फ्राई होने के बाद शुगर सिरप में मैंने ये डाल दिया। अब इसको कुछ देर तक रखना है ऐसे ही, उसके बाद हम सर्व करेंगे। ये देखिए हमारा Gulab jamun बिल्कुल रेडी है।
तो आप भी घर में ट्राई कीजिए और मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस कीजिए। तो तब तक के लिए bye bye friends, good night.